दोस्तो, Realme 9 Series का आगाज हो चुका है, यानि दोस्तो, Realme 9i यह जो स्मार्टपोनी यह already इंडिया में लॉंच कर दिया गया है, लेकिन अभी भी यहाँ पर Realme की तरब से 9 Series के अंदर में 3 स्मार्टपोन मिलने वाले हैं, Realme 9 Pro, Realme 9 Pro Plus, इन दोनों स्मार्टपोन को तो कंफर्म क कर दिया गया कि यह 16 फरवरी को हमें इंडिया में लॉंच अतवे देखने को मिल जाएंगे, लेकिन दोस्तो, अभी भी यहाँ पर एक स्मार्टपोन बचा हुआ है, और वो है यहाँ पर Realme 9 5G, जी हाँ दोस्तो, यह 5G स्मार्टपोन अने वाला यह कंफर्म है, और इसके यह वीडियो बहुत ही जादा हलफुल होने वाली है, तो एक बार इस वीडियो को चेक आउट जरूर कीजेगा, साथ में अगर आपको यह वीडियो थोड़ी सी भी हलफुल लगती है, तो वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत बुलेगा, साथ ही मे दोस्तों चैनल को सबस्क्राइब और बैल आइकन को जरूर से प्रेस करतीजेगा, ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन भी आपकी डिवाइस पर टाइम टी टाइम मिलती रहें, तो चलिए शुरू करते हैं, मेरा नाम है राम और गैजट निजिन पर आप सभी का स्वागत है, तो चलिए दोस्तों सबसे पहले बात करेते हैं, फोन के डिजाइन और बिल्ड क्वाल्टी की, वैसे दोस्तों ये बता दू क्या इस स्मार्टपोन की अभी दग यहाँ पर कोई भी रेंडर्स बगेरा लिक नहीं हुए हैं, तो ये बता पाना थोड़ा सा मु प्लास्टिक की दोस्तों तो ये स्मार्टपोन आपको प्लास्टिक बिल्ड पर ही देखने को मिलने वाला है, प्लास्टिक की फ्रेम होगी, प्लास्टिक की बॉड़ी मिल जाएगी, और फ्रेंट में आपको यहाँ पर पॉसिबिली कॉर्णि गोरिला ग्लास का प्रोटेक मिल जाएगी वहीं पर अगर फ्रेंट लुक की बात की जाए दोस्तों तो फ्रेंट लुक हमेशा की तरह आपको यहाँ पर सेम देखने को मिलने वाला है तो दोस्तों चलिए बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं अब यहाँ पर फोन के मेन स्पेसिफिकेशन के बारे में तो फोन के अंदर आपको मिलने वाली है साड़े चेंचेस की फुल एचडी प्लस वाली IPS LCD पैनल जी हाँ दोस्तों 9 Pro और 9 Pro Plus की तरह आपको यहाँ पर AMOLED पैनल नहीं मिलेगी IPS पैनल का आपको यहाँ पर सपोर्ट मिलने वाला है साथ में आपको यहाँ पर 20-9 का एसपेक्ट रेशियो देखने को मिल जाएगा देखा जाए तो आउटडर में भी आपको यहाँ पर कोई खास शिकायत नहीं आने वाली जहां तक बात है गेमिंग की दोस्तों तो 90 हर्ट्स की रिफ्रेश्ट होने वाली है और 180 हर्ट्स की टश सैंप्ली ग्रेट आपको मिल जाएगी तो देखा जाए यार तो यहाँ पर पर मिलने वाले है तीन कैमरा जहां पर में कैमरा होगा 48 PK का साथी में आपको यहाँ पर EIS का सप्पोर्ट मिल जाएगा दो का मैक्रोगा दो काडएप सेंसर मिलने माला है तो यहां पर जो रियर चामरा मोडियोल य सो वह अपको यहाँ पर डीसेνट मिलने मला है वहीं पर अगर selfie camera की बात करें तो हमेशा की तरह इस बार भी आपको यहाँ पर 16 megapixel का sensor मिल जाएगा selfie के लिए और जहां तक बात है video recording की तो front और back दोन ही camera से आप यहाँ पर full HD की video recording कर सकेंगे 30 fps पर जी हाँ दोस्तो 347 30 fps पर तो camera module आपको यहाँ पर इस बार का decent मिलने वाला है हाला कि दोस्तों यहाँ पर realme की tuning अच्छी होती है तो camera का जो output होगा वो आपको अच्छा मिल जाएगा तो camera के मामले में आपको यहाँ पर कोई खास दिक्कत नहीं आने वाली और दोस्तों इसी के साथ में बढ़ते हैं आगे बात कर लेते हैं अब यहाँ पर phone के chipset की और जैसा कि दोस्तों मैंने आपको बदा यह smartphone अभी हाली में FCC पर spot किया गया है जहाँ पर काफी हद तक यह confirm हो चुगा कि phone के अंदर हमें मिलने वाला है Mediatek का Dimensity 810 का chipset वैसे दोस्तों इसी chipset के साथ में अभी हाली में यहाँ पर Realme का 8S 5G smartphone लॉंच किया गया था तो इतना तो पता है दोस्तों कि chipset काफी अच्छा है, performance काफी अच्छी निकाल कर देता है 6 nanometer की fabrication पर बना हुआ है, तो आपको यहाँ पर heating के जो issues हैं वो काफी कम मिलते हैं साथ में आपको यहाँ पर performance और battery backup दोनों ही काफी अच्छा देखने को मिल जाता है हाँ तो भई, बात के लिए तब यहाँ पर raw CPU के आर, तो 64-bit architecture के साथ में आपको मिलते हैं यहाँ पर 8 core जिसमें से 2 core आपको मिल जाते हैं, high performance टास के लिए 2.4 GHz पर cortex A76K साथ ही में बाकी के 6 core आपको मिल जाते हैं, medium task और power efficiency के लिए 2.0 GHz पर cortex A55K performance दोस्तों काफी अच्छी निकाल कर देता है, day to day uses में आपको यहाँ पर कोई भी दिक्कत नहीं आएगी वहीं पर अगर gaming की बात कर लें, तो gaming के लिए आपको मिल आता है, आम माली G57 MC2 का एक 2 core वाला GPU हाला की 2 core का GPU है, लेकिन दोस्तों आपको यहाँ पर gaming काफी अच्छी करा देता है, और आपको यहाँ पर video editing और rendering में भी help कर देता है, तो performance और gaming में आपको यहाँ पर कोई शिकायत नहीं आने वाली, चली जानते हैं अब यहाँ पर phone के RAM और storage के बारे में, तो दोस्तों यहा आतने, और काफी सारे leaks तो यह भी बता रहें कि 4GB RAM वेरिंग भी देखने को मिल सकता है, जहाँ पर RAM की quality होगी LPDDR4X, और वही पर आपको यहाँ पर 64GB और 128GB की inbuilt storage मिलने माली है, और यहाँ पर storage की quality होगी UFS 2.2, तो देखा जाये तो RAM और storage का जो module दिया गया दोस्तों वो आमने में कभी भी compromise नहीं करते हैं, जिया दोस्तों इस phone के अंदर आपको मिलने माली है 5000MH की battery, जो की दोस्तों काफी अच्छे size की battery है, आपको एक दिन का backup भी काफी अराम से निकाल कर देती है, और साथी दोस्तों यहाँ पर जो smartphone यह भी heavy नहीं होता, battery size आपको काफी अच चार्ज कर दिया, तो 33W की charging का support होने वाला है, और charging के लिए Type-C वाली port मिल जाएगी, तो battery module आपको अच्छा मिलने वाला है, battery module से भी आपको यहाँ पर कोई शिकायत नहीं आएगी, हाँ दो भई, अब बात के लेते हैं यहाँ पर phone के कुछ extra features के बारे में, हाला कि दोस्तो IPS पैनल दिया गया है, तो definitely हमें यहाँ पर side mounted वाला fingerprint sensor मिलेगा, face unlock दियसे features तो definitely मिली जाते हैं, साथ में आपको यहाँ पर मिलने वाला है 3.5 mm का jack, triple card के option आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, तो आप यहाँ पर एक जात में दो 5G SIM और एक memory card लगा सकते हैं, जो की काफी अच् में दोस्तों यार, इस smartphone को तो नहीं छोड़ा जाएगा, तो इस smartphone के जब भी हमें आपर dual stereo speakers ही देखने को मिलने वाले हैं, तो audio अच्छी और loud मिलने वाली है, तो यहाँ पर भी आपको कोई खास शिकायत नहीं होगी, और finally दोस्तों अब बात कर लेते हैं आपर phone के OS की, और पर सकते हैं, तो यह काफी अच्छी बात होने वाली है, और guys अब बारी आ चुकी है, इस smartphone की launch date और pricing के बारे में बात करने की, तो पहले बात कर लेते हैं, launch date की guys, तो यह जो smartphone ही, यह possibly हमें March महीने के अंदर launch होता हुआ देखने को मिलने माला है, क्योंकि दोस्तों अभी यह चार जीबी वाला वेरेंट आता है, तो यह smartphone हमें कहीं न कहीं 15-16 जार रोपे की price पर देखने को मिलेगा, लेकिन अगर smartphone का base वेरेंट यहाँ पर 6 GB रायम और 128 GB inbuilt memory के साथ में होता है, तो guys यह smartphone हमें 16-17 जार रोपे की आसपास में देखने को मिल सकता है, वैसे guys देखा जा और guys अगर यह smartphone का 4 और 64 वाला वेरेंट आता है, तो आप क्या expect करते हैं यह smartphone आपको किस price पर मिलना चाहिए, वैसे उम्मीद तो यही है दोस्तों कि यह smartphone अगर aggressive pricing के साथ में आते हो तो काफी ज़्यदा बेटर रहेगा, और दोस्तों अंडर 15,000 की price पर अगर हमें Mediatek Dimensity 810 यह साथ तगड़ा चिपसट मिल जाए, तो यह काफी अच्छी बात रहने वाली है, हाला कि दोस्तों इसके बारे में opinion क्या है आपका वो आप हमें comment में बता सकते हैं, और दोस्तों अगर आप हमारी वीडियो अभी तक देख रहे हैं तो आप हमारे लिए बहुत ही में ज़रूर बताएगा, साथ में उम्मीद है वीडियो पसंद आओगा तो लाइक और शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजेगा और बैल आइकन को प्रेस करना बिलकुल मत बुलेगा, सो चलिए मिलते हैं एक और वीडियो में तब तक के लिए अपना ख